हेलो फोक्स, आज हम बात कर रहे हैं जब हमारा कोई साथी, हमारा कोई फैमिली मेंबर या हमारा कोई कुलीग अपसेट होता है तो उसे उस टाइम बहुत ज़्यादा इमोशनली सपोर्ट की आवश्यकता होती है। और तब लोग अपनी एडवाइस देना शुरू कर देते हैं तो सिचुएशन कई बार बहुत बिगड़ जाती है। तो आज हम केवल कॉरपोरेट में अपने कुलीग्स को जब वह अपसेट हो तो कौन कौन से तरीके हैं जिनसे हम उसको comfort जोन में दोबारा से ला सकते हैं ताकि उसकी प्रोडक्टिविटी बनी रहे। तो इस विषय पर चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहली बात हम करते हैं कि कोई भी आदमी बिना मतलब के किसी दूसरे से सलाह नहीं चाहता। आज वर्तमान में जिसको जो देखना है सोशल मीडिया पर या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इतनी सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है कि वो वहाँ से कोई भी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकता है। नंबर दो, हमारा कोई कुलीग या हमारा मित्र हमसे इमोशनली वैलिडेशन चाहता है तो हमें उसको इमोशनली वैलिडेट करना है ताकि वह दोबारा से नॉर्मल परिस्थितियों में आकर अपनी प्रोडक्टिविटी को मैक्सिमाइज कर सके। इसके लिए हमें दो चीजें बहुत जरूरी है। नंबर एक, हमारी लिसनिंग पावर बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि हमारा कुलीग पूरी तरह से अपनी बात कह सके, वेंट आउट हो सके। दूसरा, हम उसको वैलिडेट करने की टेक्निक हमें आनी चाहिए ताकि हम उसको ठीक से समझाने में या उसकी स्ट्रेटजी बनाने में मदद कर सकें। तो इन चीजों को एक एक कर आगे कर समझते हैं हमें इन परिस्थितियों में क्या करना है। पहली बात मैंने कहा कि उसको वेंट आउट होने दीजिए, ठीक से सुनिए। दूसरा, उसको जो इमोशनली वैलिडेट करना है उसके तरीके हैं कुछ, और उन तरीकों को जानना बहुत आवश्यक है। सबसे पहला तरीका है कि हम जो वह बात कह रहा है उस बात को हम पहले रिकॉग्नाइज करें कि वो क्यों कह रहा है, किन परिस्थितियों में कह रहा है, उसने क्या एक्सपीरियंस किया है, और उसका अपना बिलीव, अपना परसेप्शन या अपनी उसकी जो इथिक्स है, वैल्यू सिस्टम्स हैं, वो उसमें कितने फिट बैठ रहे हैं, कहीं वो तो हर्ट हो नहीं हो गए हैं। तो ये हम उस टाइम समझें और तब उसको कुछ इमोशनली वैलिडेट करने की कोशिश करें। पहली बात तो हमें उन चीजों को रिकॉग्नाइज करना है। दूसरी बात है, हम उसके साथ ना तो डिफेंसिव हो ना बहुत ज्यादा ऑफेंसिव हो, और हम उसको अनसॉलिसिटेड वे में कोई एडवाइस भी ना दें, उसकी बात को सुने और उसको सुनकर उसकी बात को वैलिडेट करने के लिए अपने कुछ इनपुट उसे दें। नंबर तीन, हम बात करते हैं कि हम जो उसका इंटरवेंशन है वह हमें समझना बहुत जरूरी है कि मुझे कहाँ और किस लेवल तक कितना इंटरवीन करना है। बहुत सारे लोग पर्सनल इश्यूज पर बात करने लग जाते हैं, वह गलत है। कुछ लोग उसकी कॉम्पिटेंसी को लेकर बात करने लग जाते हैं, वह भी गलत है। कुछ लोग उसके पास्ट के एग्जाम्पल्स को लेकर बात करने लग जाते हैं, वह भी गलत है। तो हमें पहले उसकी करंट सिचुएशन को समझना और उसके बाद इंटरवीन करना आवश्यक है। नंबर चार, हम उसकी फीलिंग्स के साथ अपनी फीलिंग्स भी रिफ्लेक्ट करें ताकि उसे लगे कि हाँ सेम वेवलेंथ पर हम एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, तो आपकी फीलिंग्स भी रिफ्लेक्ट होना आवश्यक है। नंबर पाँच, हम बात करेंगे समराइज द एक्सपीरियंसेस। यदि आपको उन परिस्थितियों में जो आपने ठीक से समझी हैं, जो सामने वाले आपके साथी की हैं, जिनको वो परसीव कर रहा है, जिनकी वह चर्चा कर रहा है, तो उनमें आपने यदि कोई एक्सपीरियंस करा है तो अपना एक्सपीरियंस शेयर जरूर करें कि मेरे साथ इन इन परिस्थितियों में ऐसा हुआ था तो मैंने ऐसा किया था। अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। मैं कुछ इमोशनल इनवैलिडेशन के और वैलिडेशन के जो कॉर्पोरेट में एग्जाम्पल चलते हैं वो मैं देने की कोशिश करता हूँ। इमोशनल इनवैलिडेशन का पहला एग्जाम्पल है you are fine, stop crying and let go. ये इमोशनली इनवैलिडेशन है। वैलिडेशन क्या है? I hear you, मैं तुम्हें सुन रहा हूं, और कहिए क्या कहना चाहते हो। तो that time you have to become a sounding board. दूसरा, what is wrong with you. बहुत सारे लोग सीधा क्वेश्चन करते हैं, लेकिन इसकी जगह हमें वैलिडेशन के लिए पूछना है it is safe to feel upset. कभी-कभी जीवन में अपसेट होना जरूरी है, आवश्यक है। तीसरी बात जो इमोशनली इनवैलिडेशन है, पुल इट टुगेदर. आइए हम दोनों कोशिश करते हैं, बाहर निकलते हैं। कहना क्या है वैलिडेट करने के लिए? I can see this a big for you. मैं समझ सकता हूं यह तुम्हारे लिए एक बड़ी समस्या है जिसको हल करना आवश्यक है। नंबर चार है this is not a big deal. अरे जीवन में यार होता रहता है, क्या है, छोड़ो। ये इनवैलिडेशन है। वैलिडेशन क्या है? It make sense, you are upset, this is matter to you. तो हमें इन चीजों को जानना है। वैलिडेशन का अगला सेंटेंस है, बहुत सारे लोग जो गलत बोलते हैं वो बोलते हैं डिस्ट्रैक्टिंग एन अपसेट चाइल्ड और कुलीग और subordinate for many things, don't laugh on them, it will be here when you are ready. Next है it is safe to feel this way यह अच्छा है, जिस तरह से तुम सोच रहे हो, यह एक अच्छा तरीका है सोचने का। और वैलिडेशन की एक बात और कही जा सकती है we will get through this मैं आपके साथ दोनों में बॉन्डिंग होनी चाहिए सिंपैथेटिकली वर्ड्स का यूज़ कर हम उनको वैलिडेट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नंबर दो। पहला है वैलिडेशन दूसरा है हेल्प देम स्ट्रेटाइज उनको उनसे बाहर निकलने की स्ट्रेटजी में जो वह योजना बना रहे हैं उसमें मदद करें। मदद कैसे करें उसके भी कुछ पॉइंट दिए हैं। Number one ask strategic questions उस टाइम आप ऑर्डिनरी क्वेश्चन मत पूछिएगा, उस पर लाफ मत करिएगा, उसके साथ क्राई भी मत करिएगा, आप उससे स्ट्रेटेजिक क्वेश्चन पूछिएगा। जैसे what is this emotion coming up now why this emotion is coming up now बहुत वैलिड क्वेश्चन है, ऐसा क्यों हो रहा है? दूसरा क्वेश्चन कर सकते हैं where might this emotion be held यह आपकी संवेदना आपको कहाँ तक ले जाएगी? तीसरा, इन परिस्थितियों में आपके साथ सबसे बढ़िया कौन कौन सा रिसोर्स हो सकता है? ताकि उसको लगे कि somebody want to help me चौथा क्वेश्चन है what are the alternate plans available to you आपके पास इसको बाहर निकलने के लिए, इससे कम आउट होने के लिए, इसको ओवरकम करने के लिए आपके कौन कौन से अल्टरनेट प्लान्स अवेलेबल हैं, आइए उस पर चर्चा करते हैं। नंबर पांचवा है why have we come in this situation हम इस परिस्थिति में आकर क्यों खड़ी हो गए? हमसे कहाँ गलतियाँ हो गई? Where we have done the mistakes तो कुछ इस तरह के क्वेश्चन हम वैलिडेट करने के लिए कर सकते हैं। नंबर सिक्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वह क्वेश्चन है how quickly can we overcome हम इससे कितनी जल्दी बाहर आ सकते हैं? तो उसको यह लगेगा, जिस भी आपका फैमिली फ्रेंड हो या आपका कॉरपोरेट की हम बात कर रहे हैं, आपका सबॉर्डिनेट हो, आपका कुलीग हो, कि यह मेरे साथ है और मैं अकेला नहीं हूँ। We are working together दूसरी हम बात करते हैं ऑब्जर्व एंड रिफ्लेक्ट यदि हम किसी की हेल्प देम स्ट्रेटजी इशू में मदद करना चाहते हैं तो हम पहले उसे ठीक से ऑब्जर्व करें और फिर खुद रिफ्लेक्ट करें ताकि उसको लगे कि मेरी समस्या को ठीक से समझा गया है। Without proper observation don't reflect तो ये है सबसे बड़ा मुद्दा है। नंबर तीन, हम इसी में बात करते हैं कंसीडर अपोजिंग आइडियाज़ जब आपको लगे कि सिचुएशन धीरे धीरे अप कमिंग हो गई है, वह इस सैडनेस से बाहर आ रहा है, तो आप उसको कुछ उन चीजों में भी कहिए कि यदि ये नहीं करके ये किया जाए तो क्या हो सकता है। Suggest some alternative good plans so that he or she can understand. Number next है एम्ब्रेस फॉर्मल ट्रेनिंग, कि आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में अपने सबॉर्डिनेट के लिए, अपने कुलीग के लिए या एचआर डिपार्टमेंट अपने एम्प्लॉय के लिए एक ट्रेनिंग कराए फॉर्मल वे में, how to resolve the conflict, और स्ट्रेटेजिक माइंडसेट डेवलप करे अपनी टीम का कि छोटी-छोटी बातों पर वह इस तरह की सिचुएशन में ना आ जाए जिससे ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी सफर करती है। इसके अतिरिक्त तीसरा जो इशू है, मेंटेन सम डिस्टेंसेस। पहला हमने बताया आपको कि आप उसके साथ बात कीजिए, दूसरा बताया, अब तीसरे की बात कर रहे हैं, मेंटेन सम डिस्टेंसेस। यह सब करते हुए पर्सनलाइज मत होइएगा, कुछ distance जरूर आना चाहिए। यदि आप बॉस हैं तो बॉस और सबऑर्डिनेट का distance, कुलीग है तो कुलीग में भी, पीयर्स में भी, सबऑर्डिनेट में भी, सब में एक distance मेंटेन करना जरूरी है। आइए एक एक करके इस इशू को भी सुनते हैं। Number one, other person open to help. आप यह भी गैप बना के रखिए कि आपके अलावा उसकी मदद करने के लिए और कुलीग भी तैयार हैं। They are also, give them space, give them time so that they can come और they can suggest something equal to you और better than you. Number दो, problem solving strategy will take time to come in effect. जो भी प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स हैं वो थोड़ा समय लेती हैं, इसलिए उसको समय दीजिए, इमीडिएट बम्बार्डमेंट मत कीजिएगा। तो ये जो गलतियां करते हैं उनसे सिचुएशन और खराब होती है। तो यहाँ मेरा यह सजेशन है कि जो प्रॉब्लम सॉल्विंग strategies है उनको अपना काम करने में कुछ समय लगता है, तो गिव सम टाइम। नंबर तीन है बी रेस्पेक्टफुल। अपने कुलीग के प्रति, अपने सबॉर्डिनेट के प्रति, अपने पीयर के प्रति, अपने फैमिली मेंबर के प्रति, अपने फ्रेंड्स के प्रति हमेशा रेस्पेक्टफुल रहिए, ताकि उसकी कहीं फीलिंग्स और Emotions हर्ट ना हो। नंबर चार हम बात कर रहे हैं, never bring your negative emotions. जब आप sad पर्सन्स को उसकी सिचुएशन से बाहर लाने के लिए, उसको comfort जोन में लाने के लिए बात कर रहे हैं, तो कभी अपनी नेगेटिव Emotions को, आपके नकारात्मक आवेगों को, संवेगों को, विचारों को कभी भी आने मत दीजिए।
उन पर आप कंट्रोल रखिए, बाउंड्री मैनेजमेंट कीजिए और सदैव सकारात्मक रूप से बात कीजिए। नंबर पाँच, पर्सनल वैल्यूज एंड इथिक्स, सामने वाले की भी और अपनी भी, दोनों का ऑनर कीजिए, क्योंकि दोनों की वैल्यू अलग होंगी, दोनों के इथिक्स, दोनों की परसेप्शन, दोनों का अपब्रिंगिंग में काफी डिफरेंस हो सकता है। इसलिए उन डिफरेंसेस को ऐसी सिचुएशन में कभी मिक्स मत कीजिए, उनमें जो distance है उसको मेंटेन करना आवश्यक है। इसके अतिरिक्त मैं एक बात यहाँ सबको कहना चाहता हूँ कि इस सिचुएशन में जब आप दूसरे को comfort जोन में उसकी सैडनेस से बाहर लाना चाहते हैं तो कभी भी सलाह मत दीजिए। और सलाह के बारे में एक बात हमेशा कही जाती है, don't give advice unless you are asked for. सलाह केवल तभी दीजिए जब आपसे सलाह मांगी जाए, अदरवाइज वह सलाह नहीं होती है, लोग उसको अदरवाइज लेते हैं। आज इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आपको मेरे इस तरह के वीडियो बहुत पसंद आते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, मुझे और मेरी टीम को मोटिवेट करने के लिए आप लिखिए। हमारे हर वीडियो पर आपके कमेंट्स हमें काफ़ी मोटिवेशन देते हैं। और यदि आप इससे अधिक जानना और समझना चाहते हैं तो vkdlc पर आ, आकर हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। आज इतना ही, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।